Class ten basic math sample paper twenty twenty three के क्वेश्चन नंबर छब्बीस के सॉल्यूशन में हम लोग पहुंच चुके हैं। I hope कि आपने इससे प्रीवियस वीडियो अच्छे तरीके से देख रखा होगा। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार जरूर चेक कर लोगे। क्या है क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, prove that root five is an irrational number. Root five जो है वो कैसा नंबर है, irrational number है। ये क्या बात हुआ सर, ये क्वेश्चन जो है ये उस टाइप का क्वेश्चन है जो हंड्रेड परसेंट मेरे तरफ से लिखवा लो कि ये क्वेश्चन पक्का आएगा। मतलब ये उस टाइप का क्वेश्चन है ना जो सी बी एस ई बार बार लगातार रगड़ते रहता है, मतलब पूरा चेंज क्वेश्चन चेंज कर देगा, इसको नहीं चेंज कर पाएगा, ये क्वेश्चन पक्का आएगा। तो हंड्रेड परसेंट इसको देख लो कि कैसे ये बनेगा और उसी के बेसिस पे एकदम आप बनाकर आ जाना। तो सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं कि लेट कर लेते हैं कॉन्ट्राडिक्शन मेथड से, ये हमारा सिंपली सॉल्व होगा। तो ये होगा let root five be a rational number. हम लोग सबसे पहले लेट क्या कर लेंगे, ये रूट फाइव कैसा है, that is rational number है। और रेशनल नंबर को हम लोग लिख कैसे सकते हैं, तो रूट फाइव को हम लोग लिख सकते हैं p by Q के फॉर्म में, जहां पर p और q के बारे में हम लोग क्या कर सकते हैं कि p and q are co prime number है ना, कैसा होगा, को प्राइम को प्राइम नंबर होगा। और इसके साथ साथ इसके बारे में क्या बोल सकते हैं, and and their H C F, और इसका एच सी एफ भी कितना होना चाहिए, इसका मतलब वन होना चाहिए। को प्राइम नंबर का मतलब वही होता है कि इसका एच सी एफ क्या होना चाहिए, सिंपली वन होना चाहिए, यानी कि दोनों के बीच में वन के सिवा कोई रिलेशन नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो इस फॉर्म में हमने लिख लिया। फिर हम लोग क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर अच्छे तरीके से आप देखते चलोगे, ठीक है, अच्छे तरीके से देखोगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, that is root five q is equals to, इसके नीचे बाई वन कर लो तो पी वन जा पी। अब इसके बाद करते हैं स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो हम लोग क्या कर देंगे, रूट फाइव क्यू का square plus sorry is equals to is equals to क्या हो जाएगा, पी का स्क्वायर। तो ये स्क्वायर से रूट कैंसिल, ये हो जाएगा five q square equals to p square. क्या हो गया, root five q square equals to p square. तो सिंपली हमने क्या कर लिया, five q square equals to p square, multiply कर दिया, स्क्वायर कर दिया दोनों का। तो हम लोग यहां से सिंपली लिख सकते हैं क्यू स्क्वायर इक्वल्स टू कितना हो गया, पी स्क्वायर, ये मल्टीप्लाई में इधर आया तो फाइव, हाँ डिवाइड में आ गया, तो q square equals to p square by five. अब यहां पे जो लिखेंगे ना वो बहुत अच्छे तरीके से मेंशन करोगे आप कि since five divide since five divide p square, क्योंकि पांच जो है वो पी स्क्वायर को डिवाइड दे रहा है, therefore five also divide five also divide p, तो फाइव जो होगा वो पी को भी डिवाइड देगा। मतलब क्या हुआ सर, मतलब क्या हुआ, जैसे पी का वैल्यू आप बताओ जो फाइव से डिविजिबल है, ठीक है, let us suppose आप बोलते हो कि पच्चीस का जो स्क्वायर होता है वो होता है सिक्स ट्वेंटी फाइव, और ये फाइव से भी डिवाइड हो जाएगा, फाइव से डिवाइड हो जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव में हो जा रहा है बिल्कुल। तो ये पांच जो है ना वो पच्चीस को भी डिवाइड करेगा, हाँ तो बिल्कुल ऐसा तो फाइव टू ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करता ही है।
तो यही हमारा है कि पांच जो है अगर पी स्क्वायर को डिवाइड दे रहा है तो वो पी को भी डिवाइड देगा। अच्छा अच्छा अच्छा, ये बात है, ये बात है, चलो ठीक है। तो अब इसके आगे क्या होगा, क्योंकि पांच जो है वो p को डिवाइड करेगा और हमें p के वैल्यू के बारे में नहीं पता, तो हम लोग ऐसा लिख सकते हैं ना कि p जो होगा वो सिंपली कितना होगा, पांच का मल्टीपल होगा, यानी कि फाइव सी लिख सकते हो या फाइव एम लिख सकते हो आप। Let us suppose हमने ऐसा लिख लिया p equals to five m। इसका मतलब क्या हुआ सर, क्योंकि पांच जो है वो p को डिवाइड दे रहा है। अभी हमने देखा ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर कितना होता है, सिक्स ट्वेंटी फाइव, और सिक्स ट्वेंटी फाइव जो है फाइव को क्योंकि डिवाइड चला जाएगा और पांच जो है ट्वेंटी फाइव को भी डिवाइड चला जाता है, तो जो पच्चीस होगा वो कहीं ना कहीं पांच का मल्टीपल ही तो होगा। तो वही p के बारे में हमने बोला कि अगर ये हमारा p है तो ये p जो होगा ना वो पांच का मल्टीपल होगा, यानी कि फाइव एम होगा। M का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, one two three four five six seven eight, जो भी आप लेना चाहो आप ले सकते हो, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसी का वैल्यू ना, ये सिंपली हमारे पास कितना आया है p equals to five m हमने यहां पर सिंपली यूज किया है। अब हम लोग क्या कर लेंगे, इसको बना लेंगे इक्वेशन फर्स्ट और पुट कर देंगे, put p put p in equation, इसको इक्वेशन वन ना बनाकर इसको इक्वेशन वन बनाते हैं। तो put p in equation first है ना, इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, that is five q square is equals to p square. P का वैल्यू कितना है फाइव एम, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एम स्क्वायर, कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एम स्क्वायर, ठीक है। इसको हमने फाइव क्यू स्क्वायर को फाइव क्यू स्क्वायर रहने दिया, पी स्क्वायर, पी का वैल्यू कितना है फाइव एम, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, एम का स्क्वायर एम स्क्वायर, फाइव से ये कैंसिल हो गया, कितने टाइम से ट्वेंटी फाइव टाइम्स में, कितना आएगा ट्वेंटी फाइव टाइम्स में। तो इस बेसिस पे आप बोल सकते हो कि जो एम स्क्वायर का वैल्यू होगा ना वो q square divided by five होगा, q square divided by five होगा। तो यहां पर अगेन लिख देंगे कि since since five divide q square, five divide q square, therefore five also divide. तो इस बेसिस पे हम लोग बोल सकते हैं कि फाइव ऑल्सो डिवाइड, ये हमारा इस किसे भी डिवाइड देगा तो वो q को भी डिवाइड देगा। अभी हमने देखा कि पांच अगर p square को डिवाइड देता है तो पांच p को भी डिवाइड देगा, उसी टाइप से अगर पांच q square को डिवाइड देता है तो पांच जो होगा वो सिंपली किसको डिवाइड देगा, that is q को भी डिवाइड देगा, ठीक है। आगे चला जाए, आगे चला जाए, ठीक है। अब लिखेंगे इस बेसिस पे हम लोग क्या क्या बोल सकते हैं। Now now हमने स्टार्टिंग में क्या देखा था कि इसका एच सी एफ वन है, लेकिन हमने देखा कि पांच पी को भी डिवाइड कर रहा है, पांच क्यू को भी डिवाइड दे रहा है, इसका मतलब इसका एच सी एफ पांच होगा। लो ये क्या बात हुआ यार। तो सिंपली हम लोग इसको बस नंबर के फॉर्म में, ये जो हम लोग लिखने वाले हैं ना प्रॉपर फॉर्म में, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लिखोगे now five divides Five divides both both P and Q, both P and Q, पांच जो है वो बोथ P and Q को डिवाइड दे रहा है। देयरफॉर हम लोग बोल सकते हैं that implies H C F of H C F of P and Q। तो इस बेसिस पे H C F बोल सकते हैं P और Q का कितना होगा, ये पांच होना चाहिए। बट बट लेकिन हमने क्या किया है, हमने we know that but we know that हम लोग क्या जानते हैं कि H C F equals to one हमने लिया है, H C F equals to one, यही तो हमने एज्यूम किया था कि इसका H C F कितना है, वन है। So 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 there is a contradiction, there is a contradiction. इसीलिए हम लोग से पता चलता है कि यहाँ पे क्या है ना, एक कॉन्ट्राडिक्शन है। और वो कॉन्ट्राडिक्शन क्या है कि our assumption, जो हमने स्टार्टिंग में एजम्पशन लिया था कि इसका H C F होगा, वो गलत हो गया। तो लिखेंगे that implies our our assumption assumption our assumption is wrong. हमारा एजम्पशन जो है वो क्या है, सरासर गलत है, मतलब गलत नहीं है, सरासर गलत है। तो हेंस हम लोग लिख देंगे, हेंस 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 क्या लिख देंगे कि root five root five is an is an irrational number. तो इस बेसिस पे हम लोगों ने क्या बता दिया कि रूट फाइव जो है वो कैसा है, irrational number है। और ये सिंपली हमारा क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया है। तो इसका आप पक्का एक अच्छा सा स्क्रीनशॉट लेकर आप रख लोगे, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा यूज होने वाले हैं आगे आने वाले आपके जो सेशन है, आगे आने वाले जो बोर्ड्स है उसके एग्जामिनेशन में। इसी फॉर्म में प्रॉपर लिख दियो, पक्का तीन नंबर आपके पक्के हैं। सर तीन नंबर बस, हाँ तो बस ये क्वेश्चन केवल तीन मार्क्स कंटेन कर रहा है, क्योंकि सी बी एस ई ने जो हमें सैंपल पेपर प्रोवाइड किया है उसके अकॉर्डिंग ये तीन मार्क्स ही कैरी कर सकते हैं। उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में क्वेश्चन नंबर सत्ताईस के सॉल्यूशन के साथ, जो कि अगेन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखता है। वो भी हमारा तीन मार्क्स का क्वेश्चन है। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।